नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने current heaven के यूट्यूब चैनल पर। आशा करते हैं कि आप सभी प्रशिक्षु सुपर टेट की तैयारी कर रहे होंगे, और अगर सुपर टेट की तैयारी नहीं भी कर रहे हैं तो आपके मन में यह डाउट होगा कि मेरा इस बार नंबर कम आया है यूपी टेट में, तो मैं यूपी टेट की तैयारी कर लूं, एक बार फिर से अगर अच्छे नंबर आ जाते हैं तो बहुत ही बढ़िया होगा। अगर आप पास नहीं हैं तो पास होने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। आप पिछली बार अगर फेल हुए थे तो पिछली बार का इस बार मेहनत पूरा आप करके यूपी टेट देना चाहते हैं। ये चीज़ें आपके मन में चल रही होंगी। और सबसे बड़ा चीज़ यह भी चल रहा होगा आपके मन में कि सर यूपी टेट कब आने वाला है, सर हर साल आता है यूपी टेट, तो क्या इस बार यूपी टेट नहीं आएगा? अगर यूपी टेट नहीं आएगा तो क्यों नहीं आएगा? क्या सुपर टेट के कारण नहीं आ रहा है? क्या सुपर टेट कराने के बाद यूपी टेट आएगा? इस तरह की बहुत सारे भ्रांतियां आपके मन में चल रही होंगी। अगर यूपी टेट आया भी तो सर किस मंथ तक एग्जाम होगा और किस मंथ तक notification आउट हो जाएगा इसका, तो इस सबके विषय में मैं बात करने वाला हूं। देखिए, यूपी टेट आपके उत्तर प्रदेश के लिए ही केवल वैलिड होता है। अगर आप यूपी टेट क्रैक करते हैं, इसमें जो जनरल प्रशिक्षु है वह नब्बे नंबर ला ला पाता है और जो अदर कैटेगरी के बच्चे हैं, प्रशिक्षु हैं, वह बयासी मार्क्स ला पाते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि अब कैटेगरी वाइज बिलोंग करना छोड़ दीजिए। कैटेगरी का मतलब कुछ नहीं, आपको सिर्फ अच्छे नंबर लाने हैं। सिर्फ इस बात पे अगर फोकस कर लेते हैं तो शायद दुनिया बदलती हुई नजर आएगी, है ना। कैटेगरी तो सिर्फ एक राजनीतिज्ञ चीज़ है, उस पर हमको नहीं जाना है। अब यहाँ पे देखना है, अब देखना है यूपी टेट कब आएगा। मैं एक बात बताना चाहता हूँ आपको, यह हर साल पिछले कई सालों में जब यह इंट्रोड्यूस कराया गया दो हज़ार ग्यारह से, तो दो दो बार कराया जाता था। कुछ ही दिन बाद जब यह दो दो बार कराना बंद हुआ, बच्चों में उत्साह था, बच्चे देते थे पेपर को। अब बच्चे के अंदर खुद उत्साह नहीं यूपी टेट देने का, क्योंकि जितनी बार आता है बच्चे अप्लाई करते हैं लेकिन वैकेंसी नहीं आती है। तो बच्चों को मन में यह भी डाउट है कि सर यूपी टेट अगर आ जाता है, नहीं आता है, तो क्या सुपर टेट में हम तो बैठे नहीं पाएंगे जिसका क्लियर नहीं है दो हज़ार उन्नीस बैच वाले, या फिर कोई अदर प्रशिक्षु जो पिछली बार फेल हो गया था वह भी अच्छे से तैयारी किया हुआ है कि इस बार अगर शिक्षक भर्ती थोड़ा डिले हुआ तो हमें चांस मिलेगा एक बार यूपी टेट में। ऐसे बच्चे धाक लगा के जमा कर बैठे होते हैं कि मुझे एक बार मौका जरूर मिलेगा और खुदा न खास्ता आपकी सारी उम्मीदें बिल्कुल पूरी होंगी। देखना है। अब देखिए यूपी टेट दो हज़ार बाईस की बात करें मेरे भाई, तो यूपी टेट दो हज़ार बाईस पहली बात है कब क्यों डिले हो रहा है, क्यों लेट हो रही है, इस बात को जानना जरूरी है। मेरे भाई आपको पता है कि दो हज़ार बाईस बैच जो आपका डी एल एड का है, दो हज़ार बाईस बैच का, वह शुरू हो चुका है वह शुरू हो चुका है, इसकी काउंसलिंग हो रही है। और सबसे बड़ी चिंता का विषय यह है कि डी एल एड में कोई एडमिशन नहीं ले रहा है, यह सबसे बड़ी चिंता की विषय है। और इस वजह से यूपी टेट पे ग्रहण मंडरा रहे हैं, है ना। यूपी टेट डिले होने का सबसे बड़ा फैक्टर यह भी है आपका कि डी एल एड दो हज़ार बाईस बैच का जो बैच स्टार्ट हो रहा है, एक तरह से बनाया जा रहा है, उसमें बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो कि एडमिशन नहीं ले रहे हैं इस डर से कि डी एल एड की संस्था बंद हो जाएगी या फिर इसमें बैक वगैरह बहुत ज़्यादा होते हैं। जो भी भ्रांतियाँ आप देख रहे हैं सम, एक तरह से लाइव या फिर कहीं भी जो फैल रही उसकी बात।
और सारे प्रशिक्षु मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रशिक्षु बीएड करने वाले हैं। इस बार बहुत सारे प्रशिक्षु बीएड की संख्या काफ़ी भारी होने वाली है इस बार। तो इस वजह से भी एक तरह से कह लीजिए कि इसमें फेज बढ़ाया जा रहा है आपके पीएनपी कार्यालय द्वारा, जिसमें फेज का मतलब पहली काउंसलिंग हुई बच्चों की संख्या कम थी, फिर दूसरी काउंसलिंग में उन्होंने बुलाया, फिर तीसरी काउंसलिंग में बुलाया। इस प्रकार से जब काउंसलिंग की संख्या बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है डेज बढ़ेगा और शायद ये पूरा का पूरा सितंबर ले लेने वाले हैं इस पूरे एडमिशन में। सितंबर के बाद भी हो सकता है कि अक्टूबर फर्स्ट वीक तक भी जा सकता है। अब ये कब तक जाएगा वो आप ऑफिशियल देख सकते हैं जहाँ पर डीएलएड की काउंसलिंग चल रही है, है ना। अब देखना है UPTET जब आएगा भी तो कब तक आएगा। अगर ये सारी प्रक्रिया या समाप्त कर लेते हैं अक्टूबर मिड तक, तो मे भी यह चांस बनेगा कि यहाँ से प्रस्ताव दिया जाएगा पीएनपी कार्यालय से आपके ऊपर जो आपकी गवर्नमेंट है उसको दिया जाएगा। अब जो भी नियामक है उसके द्वारा दिया जाएगा, वहाँ से ये देखने को मिलेगा कि आपका एग्जाम कराया जाना है कि नहीं। जाहिर सी बात है जैसे ही प्रस्ताव रखा जाएगा आपके एग्जाम के शेड्यूल तुरंत जारी कर दिए जाएंगे और तुरंत notification की भी वहाँ से आह्वान हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि इसमें राजस्व की सबसे बड़ी भूमिका होती है और इससे ना अभ्यर्थी का लाभ नहीं होने वाला है। अभ्यर्थी का सिर्फ लाभ यह होता है कि अभ्यर्थी खुश हो जाता है, हाँ मैं वैकेंसी में बैठने के लिए एलिजिबल हो गया हूँ, वैकेंसी आए चाहे स्वाहा हो जाए, है ना। तो समझ रहे हैं ना। अब वैकेंसी के लिए अगर आप देखेंगे तो इसकी वैकेंसी पहले बता देते हैं, मतलब इसका notification कब तक आने वाला है, तो अक्टूबर मिड तक मेरे भाई ये जारी कर देना चाहिए। हमारे समझ से जो एक अनुमान हम बता रहे हैं, अक्टूबर मिड तक अगर ये जारी करते हैं तब तो अक्टूबर के बाद नवंबर दिसंबर में आपके एग्जाम कराए जा सकते हैं। दिसंबर में हो सकता है CTET और UPTET दोनों आपस में लड़ाई करें, दोनों मतलब कि पास पास ही हों दोनों के एग्जाम, क्योंकि UPTET का एक दिन होने वाला है, तो हो सकता है उसी बीच में UPTET एक दिन ये कंडक्ट करा लें। तो ये चीज़ें हैं आपके सामने। अब आप लोग में से किसी भी प्रशिक्षु का कोई डाउट नहीं होना चाहिए सर notification क्यों डिले हो रहा है। सबसे बड़े फैक्टर आपका डीएलएड के काउंसलिंग का है, इस वजह से डिले हो रहा है। अब प्रस्ताव जब भी भेजा जाएगा आपके अपर S C R T S C R T को, एस सी आर टी से फिर उसके मतलब कि जो आपका गवर्नमेंट है उसको भेजा जाएगा, तो वहाँ से ज़रूर जाहिर सी बात है इसके लिए तुरंत इजाज़त मिल जाएगा आपके एग्जाम कंडक्ट कराने को लेकर। notification तुरंत जारी होगा और इसके बाद आपके एग्जाम कंडक्ट कराए जाने के डेट भी आ जाते हैं। और इसमें सबसे बड़ा चीज़ यह भी है कि जिस मंथ में एग्जाम notification लिया जाता है उसके नेक्स्ट मंथ में आपके एग्जाम होते हैं। तो ये चीज़ें हैं, notification आते ही आपके एग्जाम शेड्यूल उस समय घोषित हो गए होते हैं, तो लगभग एक महीने का अंतराल होता है दोनों के बीच में। तो आप क्या एक महीने में तैयारी कर सकते हैं? सबसे बड़ी चीज़ यह है सोचने का। अगर आप UPTET का एक महीने में तैयारी कर सकते हैं तो बहुत बड़े दिमाग वाले होंगे और बहुत बड़ा फैक्टर भी नहीं है, किया जा सकता है, सारी चीज़ संभव है। इस पृथ्वी पर है तो हर एक मुमकिन है, हर एक चीज़ें मुमकिन है। अगर यह कह लो नहीं मुमकिन है तो भाई इस ग्रह का तो है ही नहीं फिर प्राणी, वो मंगल ग्रह से आया होगा। तो ये चीज़ें आपके सामने हैं मेरे भाई। UPTET कब आएगा आपको सारी फैक्टर के बारे में पता हो गया होगा। इस वीडियो को शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जिससे कि अन्य प्रशिक्षु तक पहुंच सके और वह इस वीडियो से आगाह हो सके उनको कि कम से कम हमें तैयारी में जुट जाना चाहिए। हमारे जीवन का सवाल है, लाइफ की सवाल है भाई। देखिए UPTET CTET जितना अपने आप में क्लियर करने की वह होनी चाहिए, वजह होनी चाहिए आपको कि हम शिक्षक ही बनेंगे, गवर्नमेंट शिक्षक ही बनेंगे। वो तो सही बात है, बिना इसके आप गवर्नमेंट शिक्षक नहीं बन सकते इसको बिना क्लियर किए हुए। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ यह भी है बच्चों के, अगर UPTET CTET क्लियर कर लेते हैं तो समाज में मतलब ये बताते हैं कि हाँ मैं यह चीज़ें क्लियर किया हूँ, यह चीज़ें क्लियर किया हूँ, उसके बलबूते पर वह कम से कम किसी भी स्कूल में, किसी भी विद्यालय में जो कि अगर सी बी एस ई मिल गया तो अच्छे खासे मोटी रकम भी मिलने लगती है, है ना। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, CTET पर अगर कमांड है आपका तो CTET बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। CTET पर फोकस फोकस कर ले, उसके बहुत सारे लाभ भी हैं आपको, है ना। चलिए इस चीज़ को शेयर, मतलब जिसका भी जो मन करे तैयारी करने का वो तैयारी करे। हमारे कहने का तात्पर्य नहीं कि हमारे फोर्स से अभी आप तैयारी करें, ठीक है। बस इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जो भी डाउट होगा नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, ओपन है, उसमें अपना कमेंट जरूर करिएगा। इस वीडियो के शेयर करने की जिम्मेदारी आपकी है। धन्यवाद।